बंदो सतगुरु चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम, अशुभ हरन मंगल करन, धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति, श्री महराज सुनाम, तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूं प्रणाम, पिया जी को पल पल करूं प्रणाम। Pehle Aap Pehchano re sadho, pehle aap pehchano, बिना चीने आप पार ब्रह्म को, कौन कहे मैं जानो, कौन कहे मैं जानो। सबको प्रणाम जी, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। आदरणीय प्यारे सुंदर साथ जी, धर्म प्रेमी बहनों और भाइयों, आज जागनी यात्रा में आपकी इस कच्छ की भूमि में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। बहुत ही खुशी की विषय है और इसमें पहचान करवाई जा रही है सबको, जैसे कि आपने सूर्य प्रताप जी से सुना, मैं कौन हूँ, कहाँ से आई हूँ या कहाँ से आया हूँ, तन छोड़ने के बाद मुझे जाना कहाँ है, वो परमात्मा वास्तव में है क्या, धाम क्या है, स्वरूप क्या है, लीला क्या है। उस परमात्मा को जानने की जिज्ञासा सबके अंदर आती है। सबसे पूछा जाए आप कौन हो, किसी से भी पूछा जाए आप हो कौन, तो हम किसका परिचय देते हैं? इस शरीर का परिचय देते हैं। और ये शरीर क्या है? रहने वाला है, जिसका परिचय दे रहे हैं, वो एक ना एक दिन तो सात मन की लकड़ी में डाल दिया जाए। संसार परिवर्तनशील है, हर चीज में परिवर्तन होता रहता है। और हम भी कभी पहले क्या थे, बच्चे थे, बहुत जन्म होता है, बिल्कुल बच्चे, फिर कुछ बड़े हुए, टीन एज में चले गए, और उसके बाद क्या हुए, युवा किशोर, और उसके बाद अधेड़ हुए, फिर बुढ़ापा आ गया, और क्या हुआ, चल दिए।
चलने के बाद फिर ये क्या हमारा परिचय रहेगा? ये परिचय हमारा शरीर का नहीं ना। तो पूछा जाए, पूछ रहे हैं आप, Pehle Aap Pehchano re sadho, pehle aap pehchano, आप कौन हो? हमने समझ लिया ये शरीर तो हमारा नहीं, ये तो जाने वाला है। फिर ये हमारे अंदर अंतस्करण है, हमारा अंतस्करण है, मन है, चित्त है, बुद्धि है, अहंकार है। मन, हम मन की बात करते हैं, मन को आत्मा के साथ जोड़ देते हैं, जीव के साथ जोड़ देते हैं। बात हमारे मन की होती है, क्योंकि ये एक जो जीव का दिल है वो अंतस्करण कहते हैं, उसमें मन है। और मन हमारा कभी कहीं भागेगा, कभी कहीं भागेगा। यहाँ बैठे जरूर हैं सभी, थोड़ी देर बाद पूछो क्या सुना था, हाँ अच्छी चर्चा हुई थी, लेकिन कुछ याद नहीं। क्यों? क्योंकि हमारा मन यहाँ है ही नहीं। मन तो क्या है, चौदह लोगों में घूमता रहता है। लेकिन अगर इस मन को समझ लें, इस मन को खाली कर दें, खाली मन, मन ही में ब्रह्म। हमारा मन जिस दिन खाली हो गया ना, तो उस परमात्मा को हम पा सकते हैं, समझ सकते हैं। हमारा चित्त भी है, चित्त को हम क्या समझते हैं? चित्त को समझा ही नहीं आज दिन तक, चित्त है क्या? चित्त क्या? चित्त से चिंतन करते हैं, मन से मनन करते हैं। ये चित्त हमारा जो है ना, इसमें हमारे जन्मों जन्मों के संस्कार भरे हुए हैं, सब संचित रूप में रखे हुए हैं। हम यहाँ पर कोई भी कर्म करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वो चित्त में संचित होते चले जाते हैं। कुछ लोग क्या कहते हैं कि मरने के बाद यमराज आते हैं और लेकर के चले जाते हैं। क्या कोई यमराज आएगा? वो कहते हैं कि आपका सारा खाता वही खाता देखा आपने, क्या कर्म अच्छे किए हैं, क्या बुरे किए हैं, वो देखते हैं। कोई यमराज नहीं है। कौन है? हमारा चित्त। जो हम चित्त है ना, उसके अंदर हर बात हमारी लिखी हुई है। हम किसी के बारे क्या सोच रहे हैं, किसी के लिए क्या गलत सोच रहे हैं, या किसी का बिगाड़ रहे हैं, किसी का पैसा खा रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, ईर्ष्या कर रहे हैं, क्रोध कर रहे हैं, लोभ कर रहे हैं, अहंकार कर रहे हैं, हर बात। किसी का हमने कितना पैसा मार लिया, लोग मारते हैं, डरते नहीं, लेकिन आपके चित्त में वैसे ही संस्कार बनते चले जाते। हर कोई कर्म करता है, कोई ऐसा नहीं कि कर्म नहीं करता। इन कर्मों के बंधन में सभी फंसे हुए हैं।
और कहा जाता है कि कर्मों के अनुसार आपको चौरासी लाख योनियों में आना जाना पड़ेगा। इसका वर्णन श्रीमद् भागवत ग्रंथ के अंदर भी है। राजा परीक्षित को शुकदेव जी ने जब श्रीमद् भागवत कथा सुनाई तो उन्होंने 28 कुंडों का वर्णन किया। 28 कुंडों का वर्णन किया तो राजा परीक्षित बेहोश हो गए। छप्पन कुंडों का वर्णन वो सुन नहीं सके। क्यों? क्योंकि इन कर्म किए हुए जो हैं उनके अनुसार हर इंसान को, हर जीव को किसमें जाना पड़ता है? योनियों में जाना पड़ता है। जैसे कि अभी सुना आपने कि जब इस जीव के एक बाल की नोक के दस हजार हिस्से किए जाएं, उससे भी सूक्ष्म जीव है, तो वो जीव क्या कहते हैं कि कुंड कहाँ जाएगा? नरक कुंडों की वर्णन है, नरक में जाएगा। नरक क्या है कभी कोई समझा ही नहीं। नरकों में जाना क्या है? कोई नरक नहीं बने हुए। ये जीव जो है उसके जब टुकड़े नहीं हो सकते तो उसको कैसे जलाया जा सकता है? उसको कैसे पानी गर्म में डाला जा सकता है? उसके टोटे कैसे किए जा सकते हैं? उसको जब जला नहीं सकते, तपा नहीं सकते, उसको काट नहीं सकते, तो फिर वो कैसे अपने कर्मों का फल भोगता है? कभी समझा? नहीं समझते हम। ये चौरासी लाख योनियां जो हैं वो क्या हैं? यही नरक के कुंड हैं। इन नरक के कुंडों में जीव जब जाता है इतना तड़फता है, इतना तड़फता है, वो सोचता है कि कब मुझे फिर से मानव तन मिलेगा, कब मुझे फिर से मानव तन मिलेगा और मैं उस पारब्रह्म की भक्ति करूंगा और भवसागर से पार हो जाऊंगा, मैं मुक्त हो जाऊंगा। लेकिन क्या करता है, जैसे ही जन्म होता है फिर से मान लीजिए मानव तन मिल गया तो मानव तन पा करके ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, तू मेरा, मोह के बंधन में ऐसा बंधता है, फिर से उसको योनियों में जाना पड़ता है। एक एक योनि को भोगने के बारे में आप सुनिएगा ना, आज देखिए जानवरों का क्या हाल होता है, गौओं को कैसे काटा जाता है, सूरों को कैसे मारा जाता है, कुत्तों को कैसे मारा जाता है। इतने कर्मों को भोगना पड़ता है। भोगने के बाद ही चौरासी लाख योनियों के बाद ये मानव तन मिलता है। रामायण में क्या कहा है? बड़े भाग मानव तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथन गावा। बड़े भाग से ये मानव तन मिला।
सुर दुर्लभ सब ग्रंथन गावा, जो देवताओं को भी बहुत मुश्किल से, वैकुंठ में बैठे देवता भी क्या चाह रहे हैं कि हमें क्या मिले, मानव तन की प्राप्ति हो। मानव तन को पा करके ही हम जान सकते हैं कि मैं हूं कौन, क्या मैं अंतस्करण हूं, मैं शरीर हूं, मैं बुद्धि हूं। बुद्धि से, से तो विवेक है, बुद्धि मिली है हमें, बुद्धि से हम सोच सकते हैं कि ये कर्मों के बंधन से निकल कैसे सकते हैं, कर्मों के बंधन को काट कैसे सकते हैं हम। जैसे कि एक छोटी सी उदाहरण है कि एक मादा बिच्छू के बारे में आपने सुना होगा, मादा बिच्छू होती है ना, मादा बिच्छू का जब अपने बच्चों को जन्म देती है तो वो मादा बिच्छू के जो बच्चे हैं ना, उसकी पीठ पर चढ़ जाते हैं और उस मादा बिच्छू को खाते रहते हैं, नोचते रहते हैं, उसका खून पीते रहते हैं, तब तक पीते हैं जब तक उसकी मौत नहीं आ जाती। वो मर जाती है मादा बिच्छू, और वो बच्चे फिर से वो भी कर्मों में चक्कर में चल जाते। तो इसी तरह से ही ये कर्मों का बंधन नहीं किसी को छोड़ता। ये जो कर्म कर रहे हैं ना, हाँ छूट सकते हैं। एक छोटी सी उदाहरण के साथ मैं और बताऊंगी। जैसे कि अभी आपने देखा कि चौदह लोगों का ब्रह्मांड है, उसके ऊपर सत लोक जिसे कहा है, वैकुंठ लोक है, जहां ब्रह्मा विष्णु महेश बैठे हैं और क्या कर रहे हैं, तप कर रहे हैं। सब भक्ति किसकी करते हैं? उनकी करते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश जी की, उनकी भक्ति करते हैं। हम उनकी सब लोग भक्ति तो करते हैं, लेकिन उनके गुणों को अपने जीवन में धारण नहीं करते। जब तक उनके गुणों को अपने जीवन में नहीं धारण करेंगे, चित्र की पूजा नहीं करनी हमें, उनके चरित्र की पूजा करनी। वो क्या कर रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं हमें करने के लिए। यदि हमने विष्णु भगवान की, अभी शिव जी के बारे में तो सुना, विष्णु भगवान भी कैसे ध्यान करते हैं, और लक्ष्मी जी मुझसे पूछते हैं कि आप किसका ध्यान करते हो, और जब वो बता नहीं पाए तो उसने, लक्ष्मी जी ने सात कल्पांत तपस्या की उस परमात्मा को जानने के लिए। और बाद में जब ब्रिज में की लीला के बाद श्री कृष्ण जी की शादी रुक्मिणी से होती है, लक्ष्मी वही धारण करके आती है और उनको बताते हैं कि मैं किसका ध्यान करता था। ध्यान से बताते हैं उनको भी, और वो भी ध्यान करते हैं उस परमात्मा का। शिव जी भी ध्यान करते हैं और ब्रह्मा जी भी चार वेदों, चार मुखों से कहा जाता है, अपनी जीभा से चार वेदों का अध्ययन करते रहते हैं, उनके मुख से पठन चलता रहता है। तो ब्रह्मा विष्णु महेश के बारे में आपने अच्छी तरह से सुना।
उनकी भक्ति क्या करनी है, उनके गुणों को अपने जीवन में कैसे धारण करना है। एक आदमी था, उसने नई नई गाड़ी सीखी चलानी, उसको बड़ा कॉन्फिडेंस हो गया कि मैं गाड़ी बहुत अच्छी चला सकता हूँ, और वो गाड़ी लेकर के उस भीड़ के एरिए में चला गया। लेकिन जब बहुत भीड़ देखी तो दिमाग का कुछ बैलेंस खराब हुआ। क्या हुआ, उसको ब्रेक में एक आदमी सामने आया, ब्रेक पर पैर लगाना था और लग गया किस पर, क्लच पर, और गाड़ी उछली और आदमी गया। जब वो आदमी की डेथ हो गई, पुलिस आई, पकड़ के ले गई। कोर्ट जो छोटी थी उसने लिख दिया कि आपको क्या मिलेगी, फांसी मिलेगी, फांसी मिलेगी। अब उसने सोचा अरे भाई गाड़ी अच्छी सीखी, सोचा था इसमें गाड़ी में बड़ा सुख मिलेगा, घूमूंगा फिरूंगा, बच्चों को घुमाऊंगा, पर क्या मिला उसको, गाड़ी का क्या मिला? <clears throat> हर इंसान क्या चाहता है, सुख ही तो चाहता है। सुख के लिए पैसे कमाता है, खूब भाग रहा है, भाग रहा है पैसे के लिए। कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी, भर लिया सब थैला। कहे कबीर सुनो भाई साधो, संग चले ना धेला। धेला भी साथ में जाता, इंसान खाली हाथ आता है, खाली हाथ चला जाता है। सिकंदर ने भी इतना धन कमाया था, सारी दुनिया को जीत लिया था, आखिर में जाते हुए इसने क्या कहा था, मेरी एक इच्छा है, जब मैं मेरी जनाजा निकाला जाए तो मेरे हाथ जो हैं कब्र से बाहर निकाल दिए जाएं, जनाजे से बाहर निकाल दिए जाए, सारी दुनिया वालों को ये पता चल जाए सिकंदर बादशाह जिसने इतनी दुनिया को पैसा जीता, पैसा कमाया, सारी देश को जीत लिया, पर आखिर में वो भी खाली हाथ गया। इसी तरह से ही उसने सोचा कि अब मुझे दूसरी कोर्ट, हाई कोर्ट में जाना चाहिए। हाई कोर्ट में भी चला गया, भक्त वहां जाकर के अपनी एप्लीकेशन लगाई, वकील किए बड़े बड़े, लेकिन क्या हुआ, उन्होंने भी कहा नहीं फांसी तो मिलेगी ही मिलेगी। अब सुप्रीम कोर्ट में जाकर के उसने अपनी एप्लीकेशन लगाई, सुप्रीम कोर्ट के जज ने भी क्या किया, उसकी एप्लीकेशन रद्द कर दी। अब बहुत सोचते हैं क्या करूं, क्या करूं, कैसे करूं। तब उसे पता चला कि यदि मैं अपनी अप्रोच राष्ट्रपति तक लगा दूं तो क्या होगा, मेरी फांसी रद्द हो सकती। तब उसने बहुत कोशिश करके राष्ट्रपति को जा करके अपनी सारी व्यथा बताई कि कैसे मैंने गाड़ी ली, गाड़ी पर मुझे सीखा अच्छी तरह से, लेकिन मेरा उस समय दिमाग ऐसा हुआ कि जो मुझे ब्रेक पर पैर लगाना था क्लच पर लग गया और गाड़ी उछली। उससे मेरी क्या दुश्मनी थी, मेरी कोई दुश्मनी नहीं, मैं उसकी कोई जायदाद नहीं खाना चाह रहा था, मैं उसका कोई बच्चों के साथ कुछ मेरा संबंध नहीं था, तो मैं क्यों उसको मारना चाहता। राष्ट्रपति ने उसकी बात पर पूरी तरह से विचार किया और उसकी फांसी रद्द कर दी। इसी तरह से ही हम जैसे जैसे कर्म करेंगे, कर्मों के अनुसार हमें फल भोगना ही पड़ेगा। लेकिन यदि हमने अपनी अप्रोच कहाँ पर लगा दी? उस पार ब्रह्म तक, उस अक्षरातीत को हम जान गए, पहचान गए, वो परमात्मा है कौन? परमात्मा लोग कहते थे कि कण कण में विराजमान है। क्या परमात्मा कण कण में विराजमान है? परमात्मा कण कण में विराजमान नहीं है। यदि परमात्मा सत्य है, चित्त है, आनंद में ही है। परमात्मा क्या है? सत्य, चित्त और आनंद में। वो सत्य है तो संसार क्या है? असत्य है। वो चेतन है तो संसार क्या है? जड़ है। वो आनंदमयी है तो संसार क्या है? दुखमयी। हमें उनके गुणों को जानना चाहिए, परमात्मा के गुण क्या हैं। सत्य से हर चीज सत्य ही बनती है। जो वो स्वयं चेतन है तो ये संसार भी चेतन में ही होना चाहिए। अगर परमात्मा जो है आनंदमयी है तो ये संसार दुखमयी नहीं होना चाहिए। ये सारा संसार क्या है? दुखमयी है, जड़ है, झूठा है, सपनिक है, सपने का ब्रह्मांड है। कभी भी ये सपना समाप्त हो जाएगा। जब ये सपना समाप्त हो जाएगा, संसार ही समाप्त हो जाएगा, तो ये जो हम कहते हैं कि परमात्मा कहाँ है? कण कण में विराजमान है। तो ये सारा संसार भी कैसा होना चाहिए? सत्य होना चाहिए, चेतन होना चाहिए, आनंदमय होना चाहिए। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं। इसलिए आज सभी चाहते तो हैं कि हम मुक्ति को प्राप्त कर ले, मुक्ति को प्राप्त करना चाहते हो, उस प्रेम को चाहते हो, आनंद को चाहते हो, शांति को चाहते हो, तो क्या करना पड़ेगा? जो प्रेम में स्वरूप है, आनंद में स्वरूप है, उसके साथ अपना संबंध कायम करना पड़ेगा, उनके साथ अपना संबंध जोड़ना पड़ेगा। और हमें इस बात को जान जाना चाहिए हम कौन हैं। हम, मैं जो हूँ, मन चित्त बुद्धि अहंकार, अहंकार मैं हूँ, मैं जो हूँ वो नहीं हूँ। और मैं हूँ कौन? वो मेरी आत्मा जो अपने परमात्मा से बिछुड़ करके इस संसार में आई है। हमें उसको, उसकी पहचान करनी पड़ेगी, उसको जानना पड़ेगा, उसके धाम के बारे में जानना पड़ेगा, स्वरूप के बारे में जानना पड़ेगा, लीला के बारे में जानना पड़ेगा, उस पार ब्रह्म के बारे में। तभी तो इस संसार से जाने के लिए कहा, कहा क्या कहा गया है?
अस्तो मा सतगम्या, अस्तो मा सतगम्या। इस झूठ से हमें कहाँ ले चलिए? उस सुख की ओर ले चलिए, सत की ओर ले चलिए। मृत्यु माँ अमृतम गम्यति, इस मृत्यु के संसार से हमें किस तरफ ले चलिए? उस अमृत की तरफ ले चलिए, जहां अखंड सुख ही सुख है, जहां से वापस लौट करके आना जाना ना पड़े, हमें इस नरक की योनियों में जाना ना पड़े। इसलिए उस सुख को चाहते हो, आनंद को चाहते हो, तो उस पारब्रह्म के बारे में सुनिए आगे क्या कहा जा रहा है। आपको अभी हमारे स्वामी जी उनके बारे में बताएंगे। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। बोलो श्री सतगुरु महाराज की। Pranam Ji सबको।